हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू इटीशन, एजुकेशन फर बिटर टुमरण, आएम अंकिता और मैं आज आपके लिए कुछ मज़ेदार चीज़ ले के आई हूँ, जो की है इंडियन इंग्लिश, अच्छे ये इंडियन इंग्लिश क्या है? उससे पहले हम जानेंगी डाइलेक्स के बारे में, ठीक है? ये डाइलेक्स क्या है? डाइलेक्स का मतलब है कि बोली, जैसे की डाइलेक्स हमारे अलग-अलग है, मतलब क्या है? पर एन एक्जाम्पल, मैं ओडिसा में रहती, तो मेरी बोली क्या होगी? ओडिया होगी, लेकिन ओडिया बोली नहीं है, ओडिया भासा है, बोली क्या है? बोली है, जो की हम डिफरेंट-डिफरेंट डिजियन में अलग-अलग भाशा को अलग-अलग तरीकेशे बोलते हैं उसको हम बोली कहते हैं. ठीके? जैसे कि मानलीजिए मैं ओडिया बोलती हूं बालेश्वर में रहके, तो मैं क्या को किसा बोलूँझा? और अगर इसके बारे में मैं बोलने से पहले आप लोगों कुछ क्वेश्चन पूछूँ आपको पता है बैंगन को इंग्लिश में क्या कहते हैं आपको पता है दही को इंग्लिश में क्या बोलते हैं या आपको यह पता है कि हम जो बैंगल्स या चूड़ी बेहनते हैं इसको इंग्ल बोलते हैं लोकões इन बेश्च में इसको बोलते हैं ऑर बिंचल अलग कहीं पे भी नहीं बोला जाता है क्योंकि हमारे इंडियन इंगल्लिशिश धक्तरफ तरफ देखे आधे क्यों यह जो घंहावा आसा दिखना जा यह मैं क्या है है कि लोग इसकता जंगल बोलते हैंWow UK इंग्लिश में इसको इंगले है हम लोग इंडियum जंगल को इंग्लिश को भी जंगल लिखते है praising और सारे बहुत सारे यह सारे चीज़ करने इंडिया से औरिजनेट हुए है तो आगे बठते हैं जैने हम लोग सब दही तो खाते तही को इंडिया इंग्लिश में क्या बोला जाता है गड़ बोला जाता है लेकिन इसका UK UK English क्या है? कौन बोल सकता है? UK English है योगर्ट ऐसे ही बहुत सारे इसे वर्ड से जो की ओरिजिनेट हुए है कहां से? इंडियन इंग्लिश से हम अपने डाइलेक्स से ये सारे चीज़ बनाएं तो आपको अभी समझ में आ गया होगा कि मैंने क्यों डाइलेक्स के बारे में बो At the end मैं आपको एक इंट्रेस्टिंग बास मताने जाने हैं आप लोग शैंपू ये तो सुने होंगे शैंपू वर्ड आया कहां से? चम्पी सुने है? राइट अच्छा एंग्रिजिया ये जो चम्पी वर्ड है ना इसी से ही शैंपू आया है चम्पी से अंग्रे जो ने ब है लेकिन कहा है ये शैंपू जो की एक हिंदी वर्ड है ना तो देखिए हम रोज वरी जिंदेगी में बहुत सारह ऐसे वर्ड यूज करते हैं जो की इंग्लीष है लेकिन उसका ओर इंगली पता होता लेकिन आज तो आपको ये पता चल गया होगा कि इंडिया लिए और प आइकन को दबा के रखिए ताकि अगली बार जब वीडियो आए तो पहला नोटिफिकेशन आपको ही जाएगा थैंक यू बाई